कोरोना वाइरस के केसिस जैसे जैसे भारत में कम होते चले जा रहे हैं वैसे ही अनलोक प्रक्रिया है वो अपने अपने स्टेप के साथ बढ़ती चली जा रही है पूरे देश में अनलोक की प्रक्रिया चल रही है और मैं इस वक्त हूँ दिल्ली के चान्नी चौक मार्केट मे और ये चान्नी चौक मार्केट वो है जहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि देश के कई हिस्सों से लोग यहाँ पर खरीददारी करने आते हैं और दिली से तो लोग आते ही हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इस समय चिलचलाती दूप है गर्मी का मौसम है और करें या फिर दो-तीन दिनों की बात करें तो कहीं न कहीं यह देखा जा रहा है कि 48,000-50,000 जो केसिस हैं वो अब 24 घंटों में दर्च कराए जा रहे हैं लेकिन अगर डॉक्टरों और एक्सपर्ट्स की माने तो अभी तीसरी लहर जो है वो भी दस तक दे सकती है जिसकी स्पॉंस मिल रहा है और कितना समय लगने वाला है इस परिशानी की घड़ी से बाहर निकल लेना है अगर सही पूछो तो बिल भी निकालना भारी है जो स्कूटर पर आते हैं अपने है उसका पेट्रों निकालना भारी हो रहा है घड़ा एक पैसे का नहीं है सुरे साम तक बैढ़े तो बोनी तक मी नहीं है अब फिलाल लेकिन ठोड़ा थोड़ा चलने लगाया है वह सकता थोड़ा अगे अगर कोई तीसरी बेव नहीं आई तो काम हो जाएगा स्टार्ट हो जाएगा अभी तो नहीं है फिलाल इस्तितिस टैम बहुत कंडिशन बहुत खराब है मार्किट की, कस्टुमर बिल्कुल भी नहीं है, आपके सामने मार्किट की कंडिशन, आप देख सकते हैं जैसे, और कम से कम भी एक देड़ साल मेरे वो नहीं लगता है कि मार्किट का कुछ हो सकता है, क्या हमारी जो कि मैं बहुत आले हैं